नमस्क्रा जी कैसे हैं आप सव लोग मैं संजिना चोधरी आपका दिल से स्वागत करती हूं अपने यूट्यूब चैनल संजिना के अंधना में दोस्तों जब अब की बाद हमने दिवाले की सफाई की थी तो उसमें मेरी कुछ फाइल निकली जो मैं आपको उस टाइम नहीं दिखा पाई क्योंकि समय नहीं था तो मैं अब आपको फाइल दिखाना चाहती हूं क्योंकि जो हमारे टैन्थी समय में ओम साइंस की फाइल बनवाई जाती थी वह मैंने समाल के रख्टी होई है तो वह मैंने जब दिवाले की सफाई की लिए तो वह अचानक से में सामने आगे तो मैं आपको दिखाना चाहती हूं दोस्तों यह देखिए पहले हमारे फाइल में यह बनवाते थे छोटे-छोटे कपडे इसको देखकर मुझे बहुत अच्छा लगा तो कि इस टाइम में तो नहीं बनवाते हैं आज कल की टीचर लेकिन हमसे बनवाते थे तो मैंन यह देखिए फ्रोक है सादा फ्रोक यह मैंने बनाया था यह देखिए यह स्कार्ट है के स्कार्ट कि ये देखी कि ये रखी भॉण्ज हैका कि सिल्वार है ये पैलट वाली है ये साध्डी इए ये रख्वी रखी मैंने काफी समय हो चुका है ये दिन वह देखी रख्वी धराब हो लेकिन अच्छा लग रहा है इनको देखके, पुरानी आदे ताजा हो गई, ये देखिए एक कुर्ता है, नेहरू कुर्ता बनाया था मैने, ये देखिए चूड़ीदार पजम्मी है, ये कलीदार कुर्ता है, छोटा सा, देखने भी बहुत सुन्दर लग रहा है, ये देखिए, ये मैक्सी, ये पैंट कट पजम्मा है, और ये कलीदार मैक्सी है, ये देखिए, कितनी सुन्दर, ये शर्ट है, ये च्छे कली का पेट्टी कोट है, आज के समयम में नहीं बनवाते हैं टीचर्स, लेकिन पहले बनवाते थे, दोस्तों ये देखिए, ये भी मैने तेंट के प्रेट्टिकल में बनाया था, ये देखिया, ये बनवाते, ये अलग अलग तरह की कड़ाई बनवाई थी, कोई काठ की कड़ाई, ये वाली काठ की कड़ाई है, और यह वाली कश्मीरी कड़ाई है यह वाली लखनवी कड़ाई है आप देख सकते इसको और जो यह फिस में है यह साटन की बोर्ट इसको भरवा कड़ाई यह पेंच वाली कड़ाई है और यह इधर है यह सिंधी की कड़ाई उठ्य है यह देखिए आप यह कितना सुन्दर है मैंने बहुत अच्छी से समाल के रखा वह देखे ना बहुत खुशी हो रही है मुझे इसको दोस्तों यह देखी यह वी मैंने तभी बनाई थी और यह देखे वोटर कलर और जो बैंगल सोती है तोटी हुई उससे बना रखी है देखे कितना सुन्दर लग रहा है और यह फिश है फोईल पेपर से बनाते हैं इसको बनाया था मैंने और यह देखे गमला कितना सुन्दर इसकी एक बिंदी भी अट चुकिया है क्योंकि सिर्सों के दाने होते हैं छोट छोटे उनमें कलर करके हमने यह बनाये थे यह देखे आप कितना सुन्दर है यह देखे मोर कितना सुन्दर है यह हमने जो पैंसल छिलके पैंसल के छिलके होते हैं उससे बना रखे है और वोटर कलर यह दोस्तों यह देखे यह माचिस की ति स्टिक होती है उन से बनाई है मैंने कितना सुन्दल लग रहा है यह देखें दूलन है इस पर मैंने यह मोती लगाए है और यह वाला क्या बोलते हैं उसको फोईल पेपर है और यह वाला हमारे पास एक यह रखा था मुकुट जो हम मैं अपने बेटे के लिए लाए थी जो व भी पूल बनाया था हमने उसको तो यह उसका use करके यह लैस थी हमारे पास उससे हमने जोड़के मैं नहीं बनाया थे हिए यह देखें फूल यह है जो पैंसिल के सील के होते हैं उसी से बनाए है तो दोस्तों अब मैं जो आपको फाइल जारही है हूँ नर्सरी टीचर ट्र बहुत अच्छा लगता है तो मैंने सुचा कि मैं आपको जरूर दिखाना चाहते हूं देखिए ये फाइल हमसे बनवाए गई थी जिसमें ये एलफाबेट की फाइल है ये वह वल्स है ये कॉंसुनेंट्स है और ये देखिए आप मैंने ये बनाई है आप देख सकते हैं इस कि अगे देखिए फ्रैंस जो अलफाबेट ए और बी से मतला इस तरह से सुरू होती है तो ये मैंने फाइल बना थी हूंके पोएम के साथ ये ए की है ये बहुति है याने सारे जो हमारे ये बीस ती हैं उनके हिसाब से सारी ये बनाई थी पिक्चर और को एम लिखती थी यह देखिए सुन्दर है ना दोस्तर मैंने बहुत मेहनत की थी से मुझे बहुत अच्छा लगती है इसलिए मैंने सोगता है कि मैं आपको दिखाऊं कि देखिए यह थोड़ी सी इंकम्प्लीट है तो कि फिर जब मेरी परेशानी होगी तो मैंने इसको फिर कि दोस्तों यह देखिए इस फाई में मैंने सारा बोटर कलर से काम किया हुआ है और देखिए यह देखिए कितना सुन्दर है यह देखिए यह देखिए मैंने कम्प्लीट भी नहीं क्या थोड़ा थोड़ा सा अनकम्प्लीट है यह देखिए कितना सुन्दर है यह मैंने बहुत मेहनत से बनाई यह देखे कोईन की बनाई है यह देखे ग्रेप्स कितने सुन्दर लग रहे हैं यह देखे कलर घील यह कलर है हमारे सारे यह देखे एक डिजाइन यह था यह थ्रेड से बनाई जाते हैं और उससे बनाई जाते हैं यह देखे कितना सुन्दर बनाया है मैंने यह देख सकते हैं देखिए हो दोस्तों यह देखे मेरी क्राफ्ट फाइल है इसमें सारा औरिगेमी वर्क है यह देखे इन्ट्रोड्रक्स देखे क्विप्ट्रोड्रेट्न सुन्दर अभादिकर देखा यह देखे कितन्ह सुन्दर दिखे रहा है यह मेरी इनकम्प्रेट है जोस्तों जब हम अपने पुराने समय में जाते हैं जो एक अलगी आनल दाता है मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलेगा दोस्तों यदि आपको कोई समझना पाई तो आप बिल्कुल भी परिशान मत हुआ क्योंकि अच्छे लोग और अच्छे किताबें अक्सर्फ कमी समझ बहाते हैं तो फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में कत्तक के लिए राम नाम जाए